हेलो स्टूडेंट्स, आइए फिर स्टार्ट करते हैं colligative property का नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है elevation of boiling point. बच्चों इसमें हम थोड़ी सी थ्योरी इसके कंसेप्ट में जाएंगे, ग्राफ समझेंगे, ठीक है, मैथमेटिकल डेरिवेशन समझेंगे और फिर हम न्यूमेरिकल लगाएंगे। अब बात आ रही है कि सर सबसे पहले इसे colligative property आप क्यों कह रहे हो, तो रिपीट वही चीज़ जो हमने लास्ट वीडियो में आपसे कही कि किसी भी colligative property को अगर आपको पूछा जाए कि ये है colligative property कि नहीं, रीज़न आप बताएंगे। जो भी हमें colligative properties 4 दी गई हैं उनमें सब में एक कॉमन चीज़ है कि वो सब नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स पर डिपेंड करती हैं, ठीक है। अगर वो डिपेंड नहीं करती तो वो नहीं है colligative property. तो यहाँ से इसकी शॉर्ट नोट अगर तैयार करना है, इसके कंसेप्ट में चलना है, तो सबसे पहले हमें इसे रिवाइज करना है कि सर boiling point क्या था। तो हम लोगों ने क्लास इलेवेंथ में एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट सुना था हमने, वेपर प्रेशर टॉपिक जो चल रहा था Chapter 5 में स्टेट्स ऑफ मैटर में। तो वहाँ हमने देखा कि आप एक क्लोज कंटेनर में किसी गिवन लिक्विड को वार्म कर रहे थे, हीट कर रहे थे, तो इस क्लोज कंटेनर में इनिशियली रेट ऑफ एवापोरेशन ज़्यादा यानी एवापोरेशन हो रहा था, साथ ही साथ थोड़ी बहुत वेपर कंडेंस हो रही थी, ठीक। ऐसे आपने टेम्परेचर बढ़ाता देखा तो बढ़ते बढ़ते टेम्परेचर ये देखा कि लगातार वेपर प्रेशर बढ़ रहा बढ़ रहा बढ़ रहा है, ठीक है। और एक ऐसा स्टेट आया कि जब रेट ऑफ एवापोरेशन किसके इक्वल हो गया, रेट ऑफ कंडेंसेशन के, यानी दो अपोजिंग प्रोसेस है ना एक जैसी रेट से चलने लगी, यानी ये आ गई इक्विलिब्रियम स्टेज। तो at equilibrium when rate of evaporation is equal to rate of condensation and the vapor pressure of liquid gets equal to external pressure or atmospheric pressure, the temperature at which all these phenomena associated, वो है boiling point. अभी आपको अगर फिर से हमें डेफिनेशन भी लिखनी हो अगर, तो boiling point किसी भी लिक्विड का वो टेम्परेचर है जिस टेम्परेचर पर रेट ऑफ एवापोरेशन किसके इक्वल हो, रेट ऑफ कंडेंसेशन के, इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश हो जाए और साथ ही साथ वेपर प्रेशर लिक्विड का इक्वल हो जाए किसके, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के या एक्सटर्नल प्रेशर के। The temperature at which rate of evaporation is equal to rate of condensation and equilibrium is established, the vapour pressure of e, uh, liquid gets equal to external. तो एक्सटर्नल प्रेशर ज़रूरी नहीं है कि हर बार एटमॉस्फेरिक प्रेशर हो, क्योंकि आप <coughs> पिछले साल एक प्रेशर के लिए रोल सुना था आपने, डिस्टि-, जो डिस्टिलेशन के कई टाइप्स थे उनमें से एक टाइप आया था, आपको याद है कि डिस्टिलेशन अंडर रिड्यूस प्रेशर। तो ऐसे बहुत सारे वोलेटाइल लिक्विड थे जिनके boiling point इतने हायर हो, हुआ करते थे कि उनको वहाँ तक पहुँचाने पे वो डिकम्पोज हो जाते थे। तो आप वहाँ पे रिड्यूस प्रेशर पे काम करते थे, यानी एक्सटर्नल प्रेशर को अगर रिड्यूस कर दिया जाए तो boiling point भी घट जाता है लिक्विड का। समझिए कि एक्सटर्नल प्रेशर अगर कम है तो जैसे एक क्वेश्चन है इसी चैप्टर से कि एट हाई एल्टीट्यूड्स खाना जल्दी क्यों पक जाता है, क्वेश्चन में डायरेक्ट एक तो ये आपको रीजनिंग कि क्यों पक जाता है, और एक इस तरह से क्वेश्चन क्या लगता है आपको खाना हम जब अर्थ पे रहेंगे यानी सरफेस के क्लोज वहाँ पे जल्दी पकेगा कि हाई एल्टीट्यूड्स में। तो आप जान रहे हो जैसे जैसे आप ऊपर जाते हो तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता जाता है, यानी जो बॉयल 100 डिग्री सेल्सियस में यहाँ वाटर हो रहा है वही है ना हाई एल्टीट्यूड्स में उससे कम टेम्परेचर पे ही बॉयल हो जाएगा। रीज़न एक्सटर्नल प्रेशर क्या है, कम, यानी boiling point की डेफिनेशन से एसोसिएटेड है एक्सटर्नल प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। इसी को ग्राफ में अगर आप समझें, ठीक है, उसके पहले एक फैक्ट और अपने दिमाग में रखेंगे, यानी आप पहली चीज़ इसमें शॉर्ट नोट्स में क्या लाएँगे, boiling point की डेफिनेशन जो भी आपको बताई मैंने, उसके बाद टेम्परेचर का वेपर प्रेशर से साथ relation, relation. Vapour pressure directly proportional होता है टेम्परेचर के, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हैं आप वेपर प्रेशर लिक्विड का बढ़ता है, ठीक है। तो vapour pressure increases with rise in temperature, दो फैक्ट हुए। तीसरा, आप सबने अभी रिसेंट पढ़ा था relative lowering of vapour pressure. जैसे ही प्योर सॉल्वेंट में मैंने नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला था उसका वेपर प्रेशर घटा था, याद है आप सबको। तो वेपर प्रेशर के घटने से क्या इफेक्ट आएगा उसके boiling point में, वो आपको टॉपिक ही दिख रहा है। यानी जैसे ही नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट हम ऐड करते हैं किसी सॉल्वेंट में, उसका वेपर प्रेशर घटने के कारण उसका boiling point बढ़ जाता है। यानी सर एक प्योर सॉल्वेंट है हमारे पास, एक Solution, इसी सॉल्वेंट में हमने नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया, अब इनको कंपेयर कर रहे हैं तो ये प्योर सॉल्वेंट के boiling point से ज़्यादा ही होगा Solution का boiling point अगर उसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट एडेड है। सर कैसे, तो उसे आप समझिए इस ग्राफ से। अगर आपको याद हो कि टेम्परेचर रिलेशन क्या दिखा रहा है वेपर प्रेशर के साथ, कि वो बढ़ रहा है लीनियरली, ठीक है। एक आपने माना कि फिक्स पॉइंट ले लिया 1 एटीएम प्रेशर, जो कि इक्वल होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर किसके, 1.013 बार के, दोनों यूनिट में बात कर लेते हैं अपन, ठीक है। अब टेम्परेचर इधर अपन केल्विन में बढ़ा रहे हैं, ठीक है, वेपर प्रेशर बढ़ रहा है। तो अगर वो प्योर सॉल्वेंट होगा, प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर बढ़ते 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 जैसे ही वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल होगा, उसी, उसी पॉइंट पे आप boiling point बोलोगे किसका, सर ये boiling point of pure solvent, क्योंकि हमने अभी सॉल्वेंट लिया था, कैसा, प्योर, इसमें हमने <coughs> ऐड नहीं किया क्या, कोई भी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। अब अगर इसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर दिया जाए तो किसी भी टेम्परेचर पे, ठीक है, इसका वेपर प्रेशर कभी भी किसी भी टेम्परेचर पे इसका वेपर प्रेशर सॉल्वेंट के इक्वल तो हो ही नहीं सकता है, एक चीज। दूसरी, हमेशा कम होगा, यानी सोल्यूशन की लाइन जो आपको ग्राफ की दिखेगी, ये ग्राफ जो लाइन आपको दिख रही है ये हमेशा सोल्यूशन वाली जो होगी वो नीचे ही होगी किसके, प्योर सॉल्वेंट के, क्योंकि vapour pressure of pure solvent is greater than vapour pressure of solution containing non volatile solute. तो यहाँ वेपर प्रेशर की लाइन आपको दिख रही है कि इस टेम्परेचर तक अभी ये बॉयल नहीं हुआ है क्योंकि इसका वेपर प्रेशर किसके इक्वल नहीं है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के। तो यहाँ से आप इसके टेम्परेचर में चेंज लाएंगे, तो चेंज लाने पे ये होगा कि जैसे जैसे आप इसका वेपर प्रेशर बढ़ाना चाहते हैं तो आपको टेम्परेचर भी बढ़ाना पड़ेगा, और एक ऐसा स्टेट आएगा जब इसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाएगा वेपर प्रेशर, और यहीं पे इसका boiling point, यानी boiling point of solution, boiling point of solution आप देख रहे हो कि एलिवेट करना पड़ रहा है टेम्परेचर आपको, तब जाके वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो पा रहा है, ठीक है। तो इस टेम्परेचर को आप पा रहे हो कि ये boiling point ऑफ सोल्यूशन है, और ये क्या है, नॉट लगा हुआ है, boiling point of pure solvent. तो यहाँ पे अगर मैं एलिवेशन की बात करूँ, डेल्टा टीबी, डेल्टा यानी चेंज आप जान रहे हो, boiling point में जो चेंज आया है, एलिवेशन आया है, तो वो कितना एलिवेट हुआ है, तो आप क्या करेंगे, बड़े नंबर से या बड़ी वैल्यू से आप छोटी वैल्यू को माइनस करें तो आपको याद भी रहेगा। और <clears throat> ठीक है, ऐसे कि रिलेशन ये कि boiling point हमेशा सोल्यूशन का ज़्यादा होता है और प्योर सॉल्वेंट का कम, ठीक है। प्योर सॉल्वेंट का boiling point कम होता है, उससे हमेशा ज़्यादा ही होता है सोल्यूशन का। समरी फिर से रिपीट कि हमने अभी तक क्या पढ़ा। आप जैसे ही नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते हो किसमें, एक सॉल्वेंट में, उसका वेपर प्रेशर घट जाता है। तो अगर प्योर सॉल्वेंट बॉयल हो रहा हो, ठीक है, तो उसका एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल रहेगा वेपर प्रेशर। जैसे ही नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट कर देंगे तो उसका वेपर प्रेशर घट जाएगा। क्या वो अब इक्वल रह पाएगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर के? नहीं। तो आपको और एक्सेस में टेम्परेचर इंक्रीज करना पड़ेगा, तब जाके उसका वेपर प्रेशर किसके इक्वल हो पाएगा, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के, क्योंकि अभी आपने पढ़ा कि वेपर प्रेशर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो रहा है टेम्परेचर के। जैसे जैसे हम बढ़ा रहे हैं टेम्परेचर, वेपर प्रेशर बढ़ रहा है। हमको बढ़ाना क्यों पड़ रहा है? क्योंकि हमें बॉयल करना है उसे। अब बॉयल कब करना है कि जैसे वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल हो जाए। तो यानी यहाँ पे जैसे ही हमने प्योर सॉल्वेंट को बॉयल होते देखा, उसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया तो उसका वेपर प्रेशर घटा। अब मैं चाह रहा हूँ इसे भी, इस सोल्यूशन को भी बॉयल करना, तो मैं टेम्परेचर को बढ़ाऊंगा, तो टेम्परेचर जितना बढ़ के फिर ये सोल्यूशन बॉयल होगा एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे, वो boiling point होगा सोल्यूशन का। तो दोनों में कितना अंतर आया, यानी कितना डिफरेंस है, यानी डेल्टा टी बी।
Elevation of boiling point ये रहा। अब बात तो आपने कंसेप्ट समझा elevation of boiling point का, ठीक है, कि जैसे ही एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड होता है किसी सॉल्वेंट में, उसका वेपर प्रेशर घटने के कारण उसका boiling point बढ़ जाता है, क्योंकि हमें एलिवेट करना पड़ता है टेम्परेचर, तब वो सॉल्यूशन बॉयल होता है, ठीक है। तो वो ये एलिवेशन डिपेंड करता है कितना आपने सॉल्यूट ऐड किया है, यानी जो elevation of boiling point है डेल्टा टी बी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलैलिटी ऑफ सॉल्यूशन, जिस पे टेम्परेचर का कोई इफेक्ट नहीं है, ठीक है। तो मोलैलिटी किसको रेफर करती है? Number of moles of solute present in one K G of solvent. तो जितनी भी उसमें टर्म्स जुड़ी हैं मोलैलिटी में, वो कोई भी किससे अफेक्टेड नहीं होती, टेम्परेचर से। तो कितने मोल्स आपने ऐड किए हैं, जितने ज़्यादा मोल्स ऑफ सॉल्यूट आप ऐड कर रहे हैं, यानी जितने नंबर्स में आप सॉल्यूट को ऐड करते जाएंगे, उतना ही ज़्यादा एलिवेट होता जाएगा boiling point किसका, सॉल्यूशन का। तो यहाँ पे प्रोपोर्शनल होता है, प्रोपोर्शनल हटता है तो इक्वल आता है, आप प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जो पाएंगे उसका नाम है इब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट या मोलल एलिवेशन कांस्टेंट, यानी केबी यहाँ पे इब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट है। इसे वन मार्क क्वेश्चन में अगर मुझे बताना हो कि इब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट क्या है, तो आप क्या करेंगे, delta T B is equal to K B into M. K B के लिए इक्वेशन बना लेंगे डेल्टा टी बी अपॉन एम। यहाँ एम क्या है, मोलैलिटी, जो कि आपको पता हो मोलल सॉल्यूशन या मोल पर केजी में रिप्रेजेंट होती है delta T B elevation of boiling point. तो इस फ्रैक्शन को या इस पार्ट को आप लिख देंगे जब भी वन मार्क क्वेश्चन आया आपको इब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट के ऊपर। साथ ही साथ यूनिट बता दीजिएगा, टेम्परेचर है एसआई यूनिट केल्विन में, और ये मोल पर केजी से इन्वर्स हो जाएगा केजी पर मोल, ठीक है। तो ये एसआई यूनिट मिलेगी आपको किसकी, केबी की। बच्चों केबी सॉल्वेंट पे डिपेंड करता है। अगर आपसे पूछा जाए इब्लियोस्कोपिक कांस्टेंट किस बात पे डिपेंड करता है, तो आपको याद रहे कि ये नेचर ऑफ सॉल्वेंट या सॉल्वेंट के आधार पे इसकी वैल्यू रहेगी। जैसे अगर आपको याद आए, याद क्या अभी आप वैल्यू नहीं भी याद रखेंगे तो आपको बोर्ड देता ही है। तो वाटर के लिए केबी की वैल्यू 0.52 होती, कई बार हमारी एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में इसकी वैल्यूज़ नहीं दी रहती हैं, तो उसके पहले एक टेबल है उसमें सभी की वैल्यूज़ नहीं है, बोर्ड आपको देगा। तो आप इस वैल्यू को याद रखना चाहें तो ठीक है, नहीं तो है ना एक बात जो आप तक पहुँचे कि नेचर ऑफ सॉल्वेंट पे डिपेंड करती है केबी की वैल्यू। इसके बाद इसे और फर्दर डिराइव कर लेते हैं कि ऐसा फार्मूला हम ले लेते हैं जिससे हम न्यूमेरिकल अपने सॉल्व करेंगे। Delta T B is equal to K B constant, molal elevation constant भी बोलते हैं, M molality of solution W two into thousand, upon M two into W one. यहाँ डब्ल्यू टू क्या है, mass of solute, M two molar mass of solute, W one mass of solvent. अगर ये ग्राम में है तभी आप थाउजेंड मल्टीप्लाई करिए जिससे वो किलोग्राम में कन्वर्ट हो सके, ठीक है। और अगर केजी में नहीं, केजी में ही दिया गया है तो ज़रूरत नहीं है आपको थाउजेंड की। तो ये फाइनल वो फार्मूला जिससे आप न्यूमेरिकल लगाएंगे। इसमें ये केबी की वैल्यू अगर आपको निकालने दी, दी जाती किसी सॉल्वेंट को के नेचर को पता करने के लिए तो अलग बात है। बाकी जनरली जो क्वेश्चंस आएंगे वो molar mass of solute, unknown solute के निकालने के लिए, और कितना एलिवेशन हुआ है किसी के boiling point में, इनके ऊपर रहता है कि boiling point बढ़ने के बाद कितना हो गया है। boiling point पहले सॉल्वेंट का दिया रहेगा आपको और नया बढ़ने के बाद कितना आया है, तो आप एलिवेशन निकाल लेंगे। यानी न्यूमेरिकल लगाने के लिए दो शॉर्ट नोट फिर से, delta T B is equal to T B minus T B naught. Logic ये है कि प्योर सॉल्वेंट से boiling point ज़्यादा ही होता है किसका, सोल्यूशन का, तब हम डिफरेंस पाते हैं। तो ये है elevation of boiling point, ठीक है। तो elevation of boiling point calculate करके आप इन दोनों में से किसी का भी boiling point बता कर। अब चलते हैं elevation of boiling point के न्यूमेरिकल्स में। तो न्यूमेरिकल्स में आपको गिवन डाटा अगर मिल गया तो फार्मूले आपको याद होते हैं, ठीक है। जनरली हम डाटा अगर सही पकड़ लें तो हमें न्यूमेरिकल सॉल्व करने में देर नहीं लगती। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको एक मास गिवन है, ग्राम को देखते से आपको मास समझ में आया। ब्रैकेट में मोलर मास दिया है उसी ग्लूकोज का, यानी मास और मोलर मास दोनों ही मिल गए हैं। अब ये सॉल्यूट ही है, कैसे पता चला, इसे डिसॉल्व किया गया है वाटर में, तो वाटर का मास भी आपको काहे में दिया गया है, किलोग्राम में, यानी आपको थाउजेंड नहीं लेना पड़ेगा, यानी केजी में ही वाटर का मास दिया है, ठीक है। सॉल्वेंट सॉल्यूट पक्के हो गए। तो यानी हम गिवन में अगर Solutions लिखें, Solutions में गिवन में आपको सबसे पहले मास ऑफ सॉल्यूट मिल गया है 18 gram, molar mass of solute मिल गया है 180 ग्राम पर मोल, 180। उसके बाद आपको केबी की वैल्यू मिल रही है 0.52 केल्विन केजी पर मोल। इसके अलावा आपसे पूछा क्या गया है वो देखें अगर हम, at what temperature will water boil, यानी जैसे ही आपने non volatile solute that is glucose dissolve किया तो उसका एलिवेट हो जाएगा boiling point कितना, ठीक है, यानी एलिवेट होने के बाद boiling point ऑफ Solution कितना होगा वो आपसे पूछा है, यानी क्वेश्चन मार्क हमारे लिए टीबी है, तो TB is equal to question mark. TB naught यानी boiling point of pure solvent आपको गिवन है 373.15 केल्विन, तो ये boiling point of water pure water है, ठीक है। उसके बाद केबी आपको जो दिया गया है वो भी आपके पास है, यानी अगर हम इस न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करना चाहें तो हमें ऑब्जेक्टिव मिल चुका है, तो उसके लिए अगर याद करें formula delta TB is equal to TB minus TB naught, यानी इस फार्मूले में हमें एक वेरिएबल मिला है टी बी नॉट, इसे हमें पता ही करना है, ये हमारे लिए अभी भी अननोन है। तो क्यों ना इसे उस बड़े वाले फार्मूले से K B into W two into thousand की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि मास ऑफ सॉल्वेंट किलोग्राम में M two into W one, इनमें पुट करें वैल्यूज़ तो delta T B is equal to आपको मिलेगा के बी की वैल्यू हो गई zero point five two multiplied by mass of solute 18 gram, molar mass 180 gram per mole और मास ऑफ सॉल्वेंट 1। तो इसलिए आप इसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। 0.052 केल्विन आपका टेम्परेचर डिफरेंस आ चुका है, यानी elevation of boiling point. इसका यूज़ करके आप इस फार्मूले में रखें तो आप पा रहे हैं T B is equal to हो जाएगा T B naught plus delta T B. यहाँ पे एलिवेशन होने के बाद कितना आया है boiling point, वही पता करना है हमें सोल्यूशन का। तो ये आपका प्योर सॉल्वेंट का हो गया 373.15 प्लस 0.052, ये elevation of boiling point आया था। ऐड करने के बाद 373.202 केल्विन, ये आ गया boiling point ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। Elevation of boiling point से जुड़ा हुआ दूसरा न्यूमेरिकल हम देखते हैं, जहाँ पे कुछ चीज़ें हैं पहचानने लायक कि आपको कैलकुलेट करने के लिए क्या दिया गया है। जैसे एक वर्ड आपको मिले कि नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड किया गया है, नाम ना बताए, फार्मूला ना दे, इसका मतलब कहीं ना कहीं उसके मोलर मास से रिलेटेड बात हो रही है, क्योंकि अपन को अगर फार्मूले मिल जाते हैं तो अपन मोलर मास निकाल लेते हैं, कई बार उनके इंडिविजुअल एटॉमिक मासेस याद रहते हैं हमें। तो यानी अगर उस सॉल्यूट का जिक्र नहीं कर रहा है कि वो कौन है, मीन्स मोलर मास के लिए क्वेश्चन जाएगा। और लास्ट फाइनली आपको लिखा भी है calculate the molar mass of solute, यहाँ से प्रिडिक्ट कर ही सकते हैं। अब गिवन बाकी चीज़ें होंगी ही, तो boiling point of benzene is 353.23 kelvin. यहाँ तक अभी कोई सॉल्यूट मिक्स किया गया है नहीं, यानी ये प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर, boiling point. तो यानी आपको मिल गया T B naught is equal to 353.23 kelvin. कहा गया कि उसमें जब सॉल्यूट डाला गया तो उसका मास कितना लिया गया है 1.80, यानी मास ऑफ सॉल्यूट आपको मिल गया है 1.80 ग्राम। फिर आपसे कहा गया कि उसे कितने में डिसॉल्व किया गया है 90 ग्राम ऑफ बेंजीन, यानी मास ऑफ सॉल्वेंट आपको मिल गया है 90 ग्राम। ठीक, यहाँ तक चीज़ें मिली हमें। तो रेज हुआ उसका boiling point, यानी अब सॉल्यूशन बनने के बाद उसका boiling point दिया जा रहा है 354.11 केल्विन।
एक चीज़ और बच्चों यहाँ याद रखना हमेशा कि Solution का हमेशा ज़्यादा ही होगा, ठीक है। सॉल-, सॉल्वेंट जो आपका प्योर लिया गया तो वो हमेशा कम होगा और जो Solution का होगा वो boiling point ज़्यादा ही होगा। तो अगर आप इन टर्मिनोलॉजी को याद रखते हैं कि टी बी नॉट यानी प्योर सॉल्वेंट का और टी बी किसका है, Solution का है, तो आप बढ़े हुए वाले को टी बी और जो कम होगा उसे समझ रहे हैं प्योर सॉल्वेंट का। उसके बाद के बी भी गिवन है आपको, क्योंकि सॉल्वेंट के नेचर पे डिपेंड कर रहा है, तो यहाँ पे अलग आपको वैल्यू मिल रही है जो कि वाटर की नहीं है। वाटर की यहाँ पे 0.52 होती है, यहाँ पे के बी अलग सॉल्वेंट होने पे अलग दिया गया है। अब अगर हम डेल्टा टीबी के सहारे मोलर मास कैलकुलेट करना चाहें, यानी हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, अगर आपको याद रहे कि हमारे लिए क्वेश्चन मार्क है क्या, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट 2 यानी सॉल्यूट, ठीक है। डेल्टा टीबी, डेल्टा टीबी निकालना होगा तो हम टीबी माइनस टीबी नॉट करेंगे, तो यहाँ पे आपको डेल्टा टीबी कितना मिलेगा, 354.11 माइनस, बड़े में छोटा घटाना, TB minus TB not, 353.23। तो ये हो गया आपका 8 और 8, 0.88 क्या केल्विन। तो डेल्टा टीबी मिल चुका है आपको, ठीक है। डेल्टा टीबी के सारे आप एम टू कैलकुलेट कर सकते हैं, तो क्यों ना एम टू के लिए ही इक्वेशन बनाएं। M two is equal to K B into W two into thousand, इस बार ले रहा हूँ, ध्यान दे लो क्योंकि मास ऑफ सॉल्वेंट मुझे ग्राम में दिया है 90 ग्राम, अपॉन एम टू की जगह अब आ जाएगा डेल्टा टी बी डिनोमिनेटर में और मास ऑफ सॉल्वेंट। सबकी वैल्यू आप अगर रखें, M two is equal to K B की वैल्यू है two point five three multiplied by zero point one point eight zero multiplied by thousand upon M two की वैल्यू तो आपको निकालनी ही है। डेल्टा टी बी यहाँ पे कितना दिया गया है हमें, हम निकाल चुके हैं 0.88 और लास्ट में मास ऑफ सॉल्वेंट 90। तो सारा जो गिवन है उसको आपने रख लिया है, इसमें बताने जैसी चीज़ नहीं रही। मोलर मास हमको निकालना है, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट यहाँ से जो सॉल्व हो सके, यहाँ ज़ीरो ये कैंसिल हुआ, आपने अगर ये पॉइंट हटाया तो पॉइंट के बाद एक डिजिट आप रखना चाहें, ठीक है, तो एक ज़ीरो हटा, ठीक, ये हो गया आपका नाइन टू ज़ा एटीन, और इस पॉइंट को आप हटा सकते हैं, इसके सारे पॉइंट के बाद दो डिजिट, पॉइंट के बाद दो डिजिट, तो 2 से कैंसिल हो जाएगा 88, 44, हम्म, ये 22 और फाइव ज़ा टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, 5 से मल्टीप्लाई कर दें उससे, ठीक है, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, ट्वेंटी सिक्स, अपॉन 22। तो इन दोनों को डिवाइड करने पे आपको मोलर मास मिल जाएगा सॉल्यूट का 57.5। डिवाइड कर लीजिएगा सेपरेट आप, ठीक है। Mass of, molar mass of solute आपके पास आ गया 57.5, ठीक है। तो अब चलते हैं Depression Of Freezing Point में। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं अपनी अगली colligative property, depression Of Freezing Point. जैसा कि मैं बोल रहा हूँ colligative property यानी नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स पे डिपेंड करेगी। तो बच्चों आगे पहले हमें जानना है कि फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, ठीक है, किस तरह से ये colligative property solution के अंदर किस पे डिपेंड करती हुई मिलेगी, ठीक है। तो बिल्कुल पुराने जैसा elevation of boiling point जैसे कंसेप्ट हमको उठाने हैं। फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है, जब आप किसी भी सॉलिड को इक्विलिब्रियम पे पाते हो लिक्विड के साथ, यानी जितने मॉलिक्यूल सॉलिड स्टेट को छोड़ के लिक्विड स्टेट में आ रहे हैं, यानी एक तरह से आप समझें एक इक्विलिब्रियम फिर से स्टेब्लिश होगा, किसके और किसके बीच में, सॉलिड और लिक्विड फेज के बीच में। जितना सॉलिड आपका कन्वर्ट हो रहा है लिक्विड में, उतना ही लिक्विड फिर एडहेयर होके किसमें कन्वर्ट हो, सॉलिड में। यानी आपको इंडिविजुअल जो मॉलिक्यूलर मूवमेंट है, तो rate of, rate of fusion forward, ठीक है, रेट ऑफ फ्रीजिंग दोनों ही एक जैसी रेट से चलें, ठीक। तो जिस टेम्परेचर पे ये सब कुछ होता हुआ दिखता है वो फ्रीजिंग पॉइंट कहलाता है। The temperature at which the vapour pressure of solid and liquid gets equal, ठीक है। और आप ये पा रहे हो कि जो ये मॉलिक्यूलर मूवमेंट है इन्हीं को वेपर प्रेशर का नाम दिया जा रहा है, कि जितने लिक्विड के मॉलिक्यूल एडहेयर हो रहे हैं सॉलिड की सरफेस पे और सॉलिड में कन्वर्ट हो रहे हैं, उतने ही मॉलिक्यूल सॉलिड के लिक्विड में कन्वर्ट हो रहे हैं per unit of time. Equilibrium यही है, इक्विलिब्रियम पे दोनों अपोजिंग प्रोसेस सेम रेट से चलनी चाहिए, ठीक। तो temperature at which vapour pressure of solid is equal to vapour pressure of liquid is known as freezing point of liquid. अब यहाँ पे वो प्योर सॉल्वेंट है जब तक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड नहीं है, और जानते हो कि जैसे ही नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड होगा, ठीक है, वेपर प्रेशर घटेगा। अभी आपने देखा था पीछे क्या कि जैसे ही नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते थे तो वेपर प्रेशर घट जाता था, उस वेपर प्रेशर को बढ़ा के एटमॉस्फेरिक प्रेशर के इक्वल करना पड़ता था, तब जाके बॉयल हो पाता था Solution. यानी बॉयल करने के लिए टेम्परेचर बढ़ाना पड़ रहा है सॉल्वेंट के बाद Solution बनने पे। या उल्टा करिए, अगर आप एक पा-, आपके पास एक प्योर सॉल्वेंट है, उसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड करते से उसका वेपर प्रेशर घटेगा, यहाँ टेम्परेचर घटाने पे फ्रीज होगा वो, रिपीट, प्योर सॉल्वेंट से कम होता है फ्रीजिंग पॉइंट सॉल्यूशन का। सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट किससे कम होता है? प्योर सॉल्वेंट से। प्योर सॉल्वेंट से ज़्यादा होता है boiling point किसका? सॉल्यूशन का। दोनों में है ना सिमिलरिटी और डिफरेंस आप क्रिएट करते रहें जिससे आपको लॉजिक तैयार हो कि हम पढ़ रहे हैं Depression Of Freezing Point, यानी जब हम when a non-volatile solute is added into solvent, its vapor pressure decreases, hence lowering of freezing point results। ठीक है, तो फ्रीजिंग पॉइंट किसका घट जाएगा? सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट कम होगा, किससे कंपैरिजन में? प्योर सॉल्वेंट के। तो अब इसको अगर मैथमेटिकली हम समझें और ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन दोनों ही देखिएगा, तो फ्रीजिंग पॉइंट में डिप्रेशन आप रिप्रेजेंट करेंगे डेल्टा टी एफ से, जो कि इस बार T F naught minus T F होगा। अब यहाँ पे जोर इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इसका रिवर्स आपने टी बी और टी बी नॉट के केस में देखा। T F naught pure solvent का है जो ज़्यादा ही होगा, जैसे उसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड हो जाएगा और सॉल्यूशन बनने के बाद उसका फ्रीजिंग पॉइंट घट जाएगा। जैसे अगर मैं वाटर का एग्जाम्पल लूँ तो वाटर का freezing point generally zero degree Celsius है। अब मैं चाह रहा हूँ कि ये कोल्ड कंट्रीज़ में ना जमे, ठीक है, पूरे के पूरे जो पाथवे हैं वो जाम ना हो जाएं, ठीक है, और पाथवे खुले रहें, सारा परिवहन ट्रांसपोर्ट ठीक रहे, तो जो बर्फ़ जमने ना पाए ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे एक केस। दूसरा, आपने रेडिएटर्स में पानी को देखा होगा, इंजन में लगता यूज़ होता है, तो अगर वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस में ही जम जाएगा तो वो फिर ब्लॉक होगा। और अगर आपको याद हो कि सभी जगह टेम्परेचर ठंडियों में तो गिर के वो माइनस टेन और भी नीचे गिरता है, ऐसे टेम्परेचर पे तो वो पक्का है कि पहले से ही फ्रीज़ हो जाएगा। और आप चाहते हो कि बिना फ्रीज़ हुए बना रहे, वाटर को फ्रीज़ होने से बचाना है अगर आपको, तो उसको फ्रीजिंग पॉइंट घटा दीजिए। क्या करने के बाद एक extra non volatile solute add कर दिए, सॉल्यूशन बन जाए, सॉल्यूशन बनते से उसका फ्रीजिंग पॉइंट घट जाएगा। तो अगर वो जीरो डिग्री सेल्सियस में पहले प्योर स्टेट में फ्रीज हो जा रहा था, अब नहीं होगा, क्योंकि उसमें क्या प्रेजेंट है? नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट। तो नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट के कारण उसका फ्रीजिंग पॉइंट घटा होगा। अब जाके वो शायद माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस में फ्रीज हो, यानी एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर अगर माइनस फाइव नहीं पहुंच रहा है तो फ्रीज नहीं होगा। माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पे फ्रीज होगा, तो इसका मतलब जब तक एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर माइनस टेन नहीं होगा तब तक वो सॉल्यूशन फ्रीज नहीं होगा। तो यहाँ पे एथिलीन ग्लाइकॉल एक बहुत अच्छा मटेरियल जो आपको एंटी फ्रीज सॉल्यूशन के नाम से जाना जाता है। तो एंटी फ्रीज में यूज़ किया जाता है कौन? एथिलीन ग्लाइकॉल, जिसे आप फार्मूले से भी जाने रहे हैं C two S six O two, ये एथिलीन ग्लाइकॉल है जिसका इस्तेमाल एंटी फ्रीज यानी जो आपके इंजन्स में या व्हीकल्स में वाटर है जो फ्रीज ना होने पाए कार में, ठीक है। अब हम न्यूमेरिकल की तरफ नहीं, पहले डेरिवेशन की ओर चलें, फिर उसके बाद न्यूमेरिकल लगाते हैं। तो अगर आपको याद आए कि ये क्या था, Depression Of Freezing Point, ये freezing point of pure solvent, ये फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन, ठीक। अब बात करते हैं कि ये Depression Of Freezing Point भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलैलिटी ऑफ सॉल्यूशन। जितने ज़्यादा मोल्स ऑफ सॉल्यूट डालोगे उतना ही ज़्यादा फ्रीजिंग पॉइंट घट जाएगा प्योर सॉल्वेंट से सॉल्यूशन में, ठीक है। अब मोलैलिटी तो है ही है, साथ ही साथ आप प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट पाएंगे के एफ इंटू एम। यहाँ पे जो के एफ है उसके लिए वन मार्क क्वेश्चन आए तो आप K F is equal to delta T F यानी depression of freezing point upon molality of solution रख देंगे। एसआई यूनिट वही जैसे टेम्परेचर की होती है कैल्विन, ठीक है। उसके बाद मोलैलिटी का इन्वर्स है आपका तो के जी पर मोल, ये एसआई यूनिट। इसका नाम बच्चों है क्रायोस्कोपिक कांस्टेंट। अगर आपको शॉर्ट में समझना चाहें तो टेम्परेचर के साथ वरी होता है, आपको सबको पता है वेपर प्रेशर। तो इक्विलिब्रियम कहाँ पे एस्टेब्लिश होता है, देखिएगा एक लिक्विड सॉल्वेंट था, ठीक, ये लिक्विड स्टेट में है सॉल्वेंट और ये सॉलिड सॉल्वेंट है यानी फ्रोजन, फ्रोजन सॉल्वेंट। जहाँ पे ये इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश कर रहे हैं यानी rate of, rate of forward process is equal to rate of backward process, और उसमें दोनों में क्या हो रहा है कि इधर जाने पे वो सॉलिड स्टेट में जा रहा है और इधर जाने पे वो लिक्विड स्टेट में जा रहा है। तो जहाँ पे ये इक्विलिब्रियम अटेन हो रहा है वही है फ्रीजिंग पॉइंट किसका, प्योर सॉल्वेंट का, टी एफ नॉट। अब मैं कह रहा हूँ कि वेपर प्रेशर घट जाता है, जैसे नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर देते तो ये वेपर प्रेशर वाली लाइन आपको पीछे, पीछे की तरफ आना पड़ेगा, यानी टेम्परेचर इस बार घटाना पड़ेगा आपको, तब जाके फ्रीज होगा आपका सॉल्यूशन यानी टी एफ। ये आपका जो डिफरेंस दिख रहा है इसका नाम है Depression Of Freezing Point. तो ये कब हो रहा है, जब आप नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट ऐड कर रहे हो तो वेपर प्रेशर घट रहा है किसका, सॉल्यूशन का, ठीक है, किसके कंपैरिजन में, सॉल्वेंट के, तो जाके वो फ्रीज हो रहा है इस टेम्परेचर पे। जिस टेम्परेचर पे फ्रीज होगा सॉल्यूशन उसका नाम है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन, ठीक है। आगे अगर आप समझना चाहें कि इसके लिए फार्मूला हम क्या करेंगे तो delta T F is equal to K F into, अब एम है तो मोललिटी का फार्मूला सबको पता है, W two into thousand upon M two into W one. सारी टर्म्स फिर से एक बार, delta T F Depression of freezing point. तो अब बात करते हैं न्यूमेरिकल्स की, Depression Of Freezing Point के। तो आपको elevation of boiling point अगर अच्छे से समझ में आ गया है तो उसी जैसा है, बस जब आप डिप्रेशन की बात करोगे तो इस बार freezing point of pure solvent ज़्यादा होगा, ठीक है। जो नंबर आपको टेम्परेचर में ज़्यादा मिलेगा वो किसका फ्रीजिंग पॉइंट होगा, प्योर सॉल्वेंट का, और फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन हमेशा कम होगा, ठीक है। यहाँ पे इस क्वेश्चन में हमें जो गिवन एक क्वांटिटी है वो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन आपको निकालना होगा जो आपके सामने है, और फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर आप सबको भी पता हो 273.15 केल्विन। अब इस कोरी क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है फिर से एक बार सॉल्यूशन को निकालते समय। 45 ग्राम ऑफ एथिलीन ग्लाइकॉल, यानी आपके पास मास ऑफ सॉल्यूट है 45 ग्राम, ठीक। उसके बाद उसका मोलर मास भी गिवन है 62 ग्राम पर मोल, ठीक है। उसे मिक्स किया गया है 600 ग्राम ऑफ वाटर से, मींस आपको मास ऑफ सॉल्वेंट दिया गया है 600 ग्राम, ग्राम में ही है ये ध्यान रहे। फिर कैलकुलेट करना क्या है, depression of freezing point means आपको डेल्टा टी एफ निकालना है इस क्वेश्चन में, साथ ही साथ फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन भी निकालना है, यानी टी एफ आपके लिए क्वेश्चन मार्क। तो अगर हम ये समझें delta T F is equal to K F into W two into thousand upon M two into W one में क्या नहीं है हमारे पास, तो इसमें सारी क्वांटिटीज आपको दिख रही होंगी कि हमें मिली है। के एफ हमारे पास है वाटर का 1.86 केल्विन के जी पर mole, mass of solute 45 gram, 1000 आप इसलिए लिए हैं क्योंकि 1000 के जी में होना चाहिए मास ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है। उसके बाद मोलर मास आपको गिवन था, तो यानी सारी क्वांटिटीज गिवन है। आप के एफ रख लें 1.86 multiplied by mass of solute 1000, जिससे सॉल्वेंट का मास केजी में हो सके। मोलर मास आपको दिया गया है कितना, 62 ग्राम पर मोल, और मास ऑफ सॉल्वेंट है 600। ये आपका सॉल्व होगा, ठीक है, 0.93 मल्टीप्लाइड बाई 75 अपॉन 31, ये मल्टीप्लाई कर लें अपन।
तो sixty nine point seven five upon thirty one. अब थर्टी वन से इसे डिवाइड भी कर लें अपन, six nine point seven five thirty one two sixty two, ये हो गया सेवन पॉइंट सेवन टू, ये हो गया सिक्सटी टू फाइव वन, ठीक है, ये फाइव आया फाइव टाइम्स, यानी आपका डेल्टा टी एफ आ चुका है टू पॉइंट टू फाइव केल्विन। अब अगर आपको Solutions में जाना है कि फ्रीजिंग पॉइंट उसका कितना होगा, तो हमें पता है कि delta T F is equal to T F naught minus T F, freezing point of pure solvent minus freezing point of solution. तो Solutions को पाना ही है हमको, तो अपन क्या करेंगे, टी एफ नॉट यानी freezing point of pure solvent में माइनस कर देंगे अपन डेल्टा टी एफ। तो यहाँ पे two seventy three point one five में माइनस कर देंगे अपन टू पॉइंट टू फाइव, तो ये आपका आ गया zero nine zero seven two, यानी ये है फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ Solution. हम पहुंच चुके हैं चैप्टर के एंड में। अब हम लास्ट colligative property पढ़ेंगे, osmotic pressure. उसके साथ एसोसिएटेड जो भी टर्मिनोलॉजी आएंगी हमारे पास, osmosis, osmotic pressure, उनके मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन जिससे हम न्यूमेरिकल सॉल्व कर पाएँ, साथ ही साथ isotonic solution, hypotonic solution, hypertonic solution, oedema, reverse osmosis. तो ये कुछ टर्म्स हैं जिन्हें एक एक करके मैं कवर करता हूँ। सबसे पहले हम समझें osmosis क्या है, तो उसके लिए हम एक एक्सपेरिमेंटल सेटअप तैयार करते हैं, ठीक है। अब आपको ये जो सेपरेशन दिख रहा है, ये यहाँ पे हमने लगाई है semi permeable membrane. Semi permeable membrane जिसके नाम में ही बहुत कुछ छुपा हुआ है अगर आप समझें। सेमी मतलब होता है हाफ, ठीक है। तो आप जैसा बाइनरी कंपोनेंट पढ़ रहे हैं, यानी एक Solutions जिसमें दो कंपोनेंट आप देख रहे हैं, एक सॉल्यूट है और एक सॉल्वेंट है। यहाँ पे ये मेम्ब्रेन केवल अलाउ करेगी सॉल्वेंट को कि आप मेरे आर पार जाइए, लेकिन ये बिल्कुल अलाउ नहीं करेगी सॉल्यूट को कि उसे क्रॉस कर पाए। यानी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के पोर साइज ऐसे ऑप्टिमम होते हैं कि जिन्हें पार आर पार कौन कर सकता है, केवल सॉल्वेंट, ठीक। तो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन नेसेसरी है osmosis को समझने के लिए, ठीक है। दूसरा, एक तरफ ऐसा मिक्सचर लेते हैं, यानी Solutions जो हम पढ़ ही रहे हैं, जिसका कुछ ना कुछ कंसंट्रेशन होगा ही, और एक तरफ हम लेते हैं प्योर सॉल्वेंट जो जीरो कंसंट्रेशन पे। तो अगर हम कंसंट्रेशन ग्रेडियंट समझें तो एक प्योर वाटर है जो लोअर कंसंट्रेशन पे अवेलेबल है, और Solutions चाहे वो 0.1 मोलार ही क्यों ना हो, किसी भी सॉल्यूट को, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को ऐड करने के बाद वो हायर कंसंट्रेशन पे ही रहेगा। तो कंसंट्रेशन में क्या होने चाहिए, मोल्स ऑफ सॉल्यूट प्रेजेंट होने चाहिए। यहाँ तो है ही नहीं, प्योर वाटर है तो हमेशा ये लोअर कंसंट्रेशन में रहेगा, ठीक है, ये हायर कंसंट्रेशन में। किसकी किसकी कंपैरिजन हो रही है, अगर आप देखें प्योर वाटर को कंपेयर किया जा रहा है किससे, Solutions से, ठीक। अब इस सेटअप में आपने क्या देखा कि दोनों पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा है, ठीक है, वन ए टी एम इस भी लिक्विड पे, इस Solutions पे भी वन ए टी एम लग रहा है, ठीक है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है। इस सेटअप को आपको कंस्ट्रक्शन समझ में आया हो कि हमने प्योर वाटर को सेपरेट किया है किससे, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से, जिसकी एक कैरेक्टरिस्टिक है कि वो अलाउ करती है केवल सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को, अलाउज ओनली, यानी it allows only solvent molecules to cross, ठीक है। तो इसके अक्रॉस कौन आ जा सकता है, सॉल्वेंट, ठीक। अब प्रोसेस स्टार्ट करते हैं समझना। तो osmosis is the process of flow of solvent from lower concentration to higher concentration through semi permeable membrane. एक ऐसी प्रोसेस जिसमें सॉल्वेंट लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की ओर जाता है थ्रू सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन, ठीक है। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के अक्रॉस किसको आर पार करना है, केवल और केवल सॉल्वेंट को। तो सर वो इधर से इधर नहीं जा सकता, नहीं, यही कंडीशन बताई जा रही है, आपको ये समझना है कि osmosis जो नेचुरली होने वाली एक प्रोसेस है जिसमें सॉल्वेंट लोअर कंसंट्रेशन से कहाँ की ओर जाता है, हायर कंसंट्रेशन की ओर, ठीक। और उसके लिए नीड है किसकी, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन की, जो अलाउ ना करे किसको, सॉल्यूट को, कि वो पार कर सके, ठीक। अब ये osmosis चल रही थी, ठीक है, हायर कंसंट्रेशन को इक्विलिब्रियम मिलाना चाहता है। कुल मिला के ये सॉल्वेंट इसलिए इस, इसमें इस तरफ जा रहा है जिससे कि इसके कंसंट्रेशन को डिक्रीज करके दोनों एट पार सिमिलर हो सके। तो नेचुरली कंसंट्रेशन को कम करना है तो डाइल्यूशन होना चाहिए, तो सॉल्वेंट इसीलिए इधर आ रहा है, डाइल्यूट करके उसके कंसंट्रेशन को कम कर सके, दोनों इक्विलिब्रियम अटेन कर सकें, ठीक है। तो ये लगातार सॉल्वेंट कब तक फ्लो करता रहेगा, जब तक उसका कंसंट्रेशन जीरो ना बना दे, ठीक है। तो प्रोसेस चल रही है osmosis, आपको रोकना है, रोक सकते हैं। कैसे? अगर आप Solutions साइड यानी हायर कंसंट्रेशन साइड आप पिस्टन की मदद से और एक्स्ट्रा प्रेशर लगाएं वन एटीएम के अलावा, तो वो जो आप एक्स्ट्रा प्रेशर लगा रहे हो उसी को हम colligative property कह रहे हैं, क्योंकि वो osmotic pressure डिपेंड करेगा कि इसमें कंसंट्रेशन यानी number of moles of solute per unit volume of solution कितने हैं। जितने ज़्यादा होंगे उतना ही ज़्यादा आपको लगाना पड़ेगा क्या, प्रेशर। तो osmotic pressure is an extra pressure that is applied on higher concentration side to stop the process of osmosis. यानी अगर आप सॉल्वेंट को चेक करना चाहते हैं, यहीं पे रोक देना चाहते हैं, आगे ना आए सेमी परमेबल मेम्ब्रेन को पार करके, तो आप प्रेशर बढ़ाते जाइए। किधर बढ़ाएंगे? Higher concentration side. दूसरा, कितना लगाना पड़ेगा सर, कितना प्रेशर, कितना एक्स्ट्रा प्रेशर, वो डिपेंड करेगा किस पे, मोलैरिटी ऑफ सॉल्यूशन पे। यानी pi that is osmotic pressure proportional होता है किस पे, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन पे। कंसंट्रेशन यानी molarity, number of moles of solute present in one litre of solution. यहाँ पे ये प्रोपोर्शनल है और इक्वल आने में आपको दो कांस्टेंट लेना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर अगर वेरिएट करेगा तो आपको पता है मोलरिटी अफेक्टेड होगी, इसलिए टेम्परेचर गिवन यानी कांस्टेंट टेम्परेचर पे। सो यहाँ पे osmotic pressure को इक्वल लाने पे दो कांस्टेंट्स आपको देखने होने देखने पड़ रहे हैं। एक टेम्परेचर है जो कांस्टेंट ही रहना पड़ेगा, नहीं तो कंसंट्रेशन पे अफेक्ट पड़ेगा। आर यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, जिसे आपने क्लास इलेवन में सबसे इंपॉर्टेंट इक्वेशन में पढ़ा था, P V is equal to N R T, ideal gas equation, R universal gas constant, ठीक है। इसका इंक्लूजन किया तो pi is equal to C R T में सी क्या है, concentration that is molarity, number of moles of solute upon volume of solution. इसे प्लेस करिए तो पाई इज इक्वल टू मिलेगा N two upon V R into T. Temperature must be in kelvin क्योंकि एसआई यूनिट में लेना है। आर की वैल्यू आपको गिवन होगी क्वेश्चन में। जनरली हम इसे यूज़ करते हैं जब एटीएम या बार में प्रेशर रहता है, तो आर की वैल्यू हम यूज़ कर रहे होते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट थ्री, ठीक है। और अगर पास्कल में कैलकुलेट करना हो तो आप इसी आर की वैल्यू को eight point three one four into ten to power three, तो ये पास्कल्स के लिए यूज़ होने वाली वैल्यू है, ये एटीएम और बार में यूज़ होने वाली वैल्यूज़ हैं, ठीक है। उसके बाद गिवन रहती हैं, बहुत आपको है ना बोदर नहीं होना है। इसके अलावा यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट के बाद टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में अगर दिया है तो उसे ज़रूर चेंज कर लें, किसमें, केल्विन में। N two number of moles of solute है, जिन्हें आप मास ऑफ सॉल्यूट और मोलर मास ऑफ सॉल्यूट के थ्रू निकाल सकते हो, आर और टी।
यहाँ पे एक और प्रॉब्लम आएगी कि आप अगर वॉल्यूम लीटर में नहीं पाते हो तो आपको दिक्कतें बढ़ेंगी। तो अगर वॉल्यूम मिलीलीटर में तो आप थाउजेंड इधर ऊपर मल्टीप्लाई कर दें या डिवाइड करके लीटर में ले आ पाएँ। उसके अलावा कुछ कन्वर्जन की यूनिट दे दे रहा हूँ मैं आपको। One metre cube is equal to, ये यूनिट्स जब आपको किस में काम आएंगी वॉल्यूम चेंज में, तो टेन टू पावर थ्री, अच्छा सारी की सारी ही बता दिया जाए, सेंटीमीटर क्यूब में आ जाए यहाँ पे, one metre cube is equal to ten to power three litre, ठीक, one litre is equal to ten to power three millilitre, one decimetre cube is equal to one litre, one centimetre cube is equal to ten to power minus three litre. ये कुछ कन्वर्जेंस हैं यूनिट्स के वॉल्यूम के, तो ये वॉल्यूम के कन्वर्जेंस भी आप याद रख सकते हैं अप टू कॉम्पिटिटिव एग्जाम, ठीक है। चलते हैं इनके न्यूमेरिकल्स में। तो अब बात करते हैं osmotic pressure के न्यूमेरिकल्स की। तो osmotic pressure में आपको इस क्वेश्चन में कैलकुलेट ही करना है, यानी आपको निकालना है पाई क्वेश्चन मार्क। तो ये Solutions में आपके पास क्या गिवन है वो देखते हैं। इसके बाद पास्कल्स में निकालना है, जिसके लिए आपको आर की वैल्यू मिलेगी eight point three one four ten to power three pascals. इसके बाद आप इस Solutions में वन ग्राम ऑफ पॉलीमर पा रहे हैं। सबसे सुटेबल मेथड मानी जाती है osmotic pressure किसी भी पॉलीमर या मैक्रोमोलिक्यूल या बायोमोलिक्यूल्स के मोलर मास को डिटरमाइन करने के लिए। आप जैसे इसका मोलर मास आप देखें वन हंड्रेड एटी फाइव फिर ट्रिपल ज़ीरो भी है, ठीक है, यानी बहुत लार्ज मॉलिक्यूलर मास वाले मॉलिक्यूल्स का है ना मोलर मास किस मेथड से कैलकुलेट होता है, osmotic pressure मेथड से, ठीक। इन 450 ml यानी आपको वॉल्यूम मिल चुका है, 37 डिग्री सेल्सियस यानी डिग्री सेल्सियस में, तो उसे आप टेम्परेचर को केल्विन में बदल लें। 37 plus two hundred seventy three is equal to three hundred ten kelvin. और डब्ल्यू टू यहाँ पे आपके पास है वन ग्राम, ठीक। एम टू मोलर मास है सॉल्यूट का one eight five triple zero. उसके बाद वॉल्यूम है Solutions का फोर हंड्रेड फिफ्टी एम एल में है ये बात। अब अगर आप पाई निकालना चाह रहे हैं तो W two upon M two into V, अब ऊपर आर और टी तो आएंगे ही, साथ में अब थाउजेंड भी ले लेते हैं अपन, क्योंकि इस वॉल्यूम को आप मिलीलीटर से लीटर में चाहते हो, ठीक है। उसके बाद अब यहाँ पे आपका आ गया W two one gram, R की value eight point three one four into ten to power three लें या एट थ्री वन फोर मल्टीप्लाई कर दें टेम्परेचर थ्री हंड्रेड टेन थाउजेंड, इसलिए कि वॉल्यूम आपको मिलीलीटर्स में दिया है। Molar mass of solute one eight five triple zero, volume of solution आपका आ गया फोर हंड्रेड फिफ्टी। यहाँ से आप सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पे ये सारा कुछ सॉल्व करने के बाद, ठीक है, अपने को मिलेगा थर्टी पॉइंट नाइन सिक्स पास्कल। ये रहा इस क्वेश्चन का osmotic pressure. तो वैल्यूज़ रखते समय एक चीज़ ध्यान रखना है कि टेम्परेचर डिग्री सेल्सियस में नहीं लेना है, उसे केल्विन में कन्वर्ट करना है। दूसरा, वॉल्यूम अगर लीटर में ना हो तो उसे आप चेंज कर लें मिलीलीटर से लीटर में या सेंटीमीटर क्यूब, मीटर क्यूब, इन सब यूनिट्स को जो इसको अभी बताया गया आपको, ठीक है। आर की वैल्यू प्रोवाइडेड रहती है आपको, तो उसमें परेशान नहीं होना। तो आइए अब चलते हैं लास्ट टॉपिक्स में जो हमारे चैप्टर के हैं। इन टर्म्स को आपको अच्छे से समझना है, याद रखना है। Edema यानी पफीनेस, ये पहली टर्म जो आपको दिख रही है ये आपकी डेली लाइफ, डेली रूटीन और आपके हैबिट ऑफ फूड से रिलेटेड है। जितना ज़्यादा हम इलेक्ट्रोलाइटिक यानी आयोनिक चीज़ें खाएंगे तो इस कंजप्शन के बाद एक्यूमुलेशन होता है आयंस का इंटरसेलुलर स्पेसेस में। यानी जिन सेल्स की बात कर रहा हूं मैं, तो सेल के अंदर आयंस का आना जाना, एक्टिव और पैसिव ट्रांसपोर्ट, वो हमारे लिए नेसेसरी है। लेकिन जो हो जाने के बाद हमें दिक्कतें आ रही हैं, प्रॉब्लम क्या आ रही है वो समझते हैं। बच्चों, आयंस का कंसंट्रेशन जब इंटरसेलुलर स्पेसेस में ज़्यादा होने लगेगा, अब ज़्यादा क्यों हो रहा है, इतना हाई अपटेक है, इनटेक है किसका, इलेक्ट्रोलाइटिक फूड का, इतने ज़्यादा फास्ट फूड, सारा फुल्की चाट, हम सब कुछ है, गोलगप्पे मसक रहे हैं, तो उस हिसाब से अगर आप देखो कि इतने ज़्यादा खाने के बाद किसका कंसंट्रेशन यहाँ बढ़ रहा है, आयंस का। तो जब आयंस आपके हायर कंसंट्रेशन को बढ़ा रहे हैं इंटरसेलुलर स्पेसेस में, तो इन इंटरसेलुलर स्पेसेस में आयंस के एक्यूमुलेशन के बाद वाटर स्क्वीज आउट होगा फ्रॉम सेल्स और इनमें आ जाएगी पफीनेस। तो इस पफीनेस का ही नाम रखा गया है Edema, ठीक है। इसे आप कैसे कम कर सकते हैं, तो एक्सरसाइज बेस्ट वे है। दूसरा, अपटेक जो है इलेक्ट्रोलाइटिक फूड का, अचार, ठीक है, खूब सारा नमक बंद करिए, ठीक है, धीरे धीरे एक्सरसाइज के थ्रू इस वाटर को रिमूव कराइए, क्योंकि एक वक्त आएगा जहाँ के बाद फिर सर्जरी ही इलाज रह जाए, वहाँ तक ना जाने दीजिए कंडीशन को, ठीक है। उसके बाद दूसरी टर्म है Reverse osmosis. आप सबको इस टर्म से जुड़ा हुआ पाता हूँ, आर ओ आपने फ्रिक्वेंटली वर्ड सुना है। तो इसमें करते क्या है कि जो osmosis की जो नेचुरल प्रोसेस है उसे रिवर्स करते हैं। आप सबको पता हो कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन क्या थी, जो अलाउ करती थी केवल सॉल्वेंट मॉलिक्यूल को कि वो उसके आर पार जा पाएँ। एक तरफ हमने प्योर वाटर पहले से ही ले लिया है, ठीक है, और दूसरी तरफ हायर कंसंट्रेशन में इम्प्योर वाटर आपका जैसे सलाइन वाटर या सॉल्ट वाटर है, ठीक है। तो इस में अगर मैं कहूँ कि नेचुरल osmosis अगर हो तो कहाँ से कहाँ की ओर जाएगा सॉल्वेंट, तो अपन जान रहे हैं प्योर सॉल्वेंट से कहाँ की ओर जाएगा, सलाइन वाटर की ओर। क्यों? क्योंकि ये लोअर कंसंट्रेशन पे है और ये हायर कंसंट्रेशन पे है। तो नेचुरल osmosis यहाँ से यहाँ की ओर होगी। मैं एरोज नहीं बना रहा हूँ, रीज़न उसका क्यों मुझे इसे रिवर्स करना है। तो इस प्रोसेस को रिवर्स करके प्योर वाटर पाना यानी डिसैलिनेशन ऑफ वाटर के लिए आपकी मदद करता है Reverse osmosis. तो Reverse osmosis कैसे कराया जा रहा है कि आप एक सेमी परमेबल मेम्ब्रेन ले लिया आर्टिफिशियल, जैसे फेरोफेरिसाइनाइड का नाम सुना था आपने, उसी की आपने क्या मेम्ब्रेन ले ली, कहे कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, ठीक। उसके बाद इधर से इतना प्रेशर लगाया यानी पाई के बराबर osmotic pressure, जिससे कि osmosis जो नेचुरल हो रही थी इधर से इधर की ओर वो रोक जाए। पहला काम तो पहले हम नेचुरल वाली को रोक लें, तो osmotic pressure लगा के उसको रोक दिया अपन ने, ठीक है। अब और एक्स्ट्रा प्रेशर हमने अप्लाई किया हायर कंसंट्रेशन साइड, जिससे कि सॉल्वेंट जो प्योर वाटर है वो इधर की ओर आए और आप प्योर वाटर को कलेक्ट कर सकें, ठीक है। तो ये बूंद बूंद से घड़ा भर रहा है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, Reverse osmosis से आप प्योर वाटर पा सकते हैं, ठीक है। अगली टर्म है Isotonic Solutions और उन्हीं से रिलेटेड है हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक। तो चलिए पूरी चीज़ें नई तरीके से समझ लें। तो बच्चों Isotonic Solutions जब भी बोला जाएगा इसका मतलब दो Solutions जो सेपरेट किए गए हैं सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से, उनमें there is no net flow of solvent. यानी ऐसा क्या हो जाता है कि इस सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के दोनों तरफ रखे गए Solutions उनके बीच में एक्सचेंज नहीं होता सॉल्वेंट का, या होने के बाद भी अल्टीमेटली नेट जो चेंज आएगा वो ज़ीरो रहता है। कहने का मतलब ये कि सॉल्वेंट इधर भी जाता है इधर भी जाता है, यानी ऐसा क्या होता होगा इनमें दोनों में, तो सेम osmotic pressure वाले दो Solutions, दो solution which have same osmotic pressure, उन्हें कहा जाता है Isotonic Solutions. इस आइसो वर्ड को आप अगर तोड़ेंगे तो उससे भी आपको उसको समझ में आएगा, आइसो मीन्स सिमिलर। तो सिमिलर osmotic pressure वाले Solutions जिनमें नेट osmosis नहीं होती है, यानी सॉल्वेंट का फ्लो दोनों तरफ इक्विलिब्रियम अटेन किया रहता है, उन्हें Isotonic Solutions कहते हैं। तो isotonic solutions are those which have same osmotic pressure and have same concentration. यानी osmotic pressure के लिए आपको याद हो कि कंसंट्रेशन की ज़रूरत बहुत ज़्यादा आती थी, ग्रेडियंट बन जाएगा तो सॉल्वेंट किसी न किसी तरफ मूव करने लगेगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि हाइपोटोनिक और Hypertonic Solution क्या है। उसके पहले Isotonic Solution का एक अच्छा एग्जाम्पल याद रखिए अपने बॉडी के हिसाब से। आपका जो ब्लड प्लाज्मा है, उस ब्लड प्लाज्मा के साथ सॉल्यूशन जो आइसोटोनिक होता है वो 0.9% NaCl solution है। यानी अगर ब्लड प्लाज्मा को 0.9% NaCl solution के साथ रखा जाए तो ये दोनों आइसोटोनिक होते हैं। यानी जब आपको ये सलाइन वाटर दिया जाएगा, ठीक है, तो उसमें जाने पे सेल्स न स्वेलअप होंगी न श्रिंक होंगी। जो क्वेश्चंस बनते हैं हाइपर hypotonic Solution से, वो कुछ इसी तरह से रीजनिंग रहती है कि अगर आपको सर्टेन सेल्स दी जाएं या सर्टेन सबस्टेंस दिया जाए और वो सॉल्यूशन में जाने के बाद स्वेलअप हो रहा है या श्रिंक हो रहा है, तो आप यहाँ से एक्सो osmosis इंडो osmosis के थ्रू समझ सकते हैं कि वो कैसा सॉल्यूशन है। जैसे अगर मैंने यहाँ पे हाइपोटोनिक और हाइपरटोनिक को समझाने के लिए आपको ये कहा कि एक सॉल्यूशन है जिसमें सेल को डालने पे वह स्वेलअप हो जा रही है, यानी उसका अब साइज बढ़ रहा है, it means कि वो गेन कर रही है वाटर, वो गेन कर रही है इस सॉल्यूशन से वाटर, यानी वो लोअर कंसंट्रेशन में होगा सॉल्यूशन, और आपकी सेल कैसे में आ जाएगी हायर कंसंट्रेशन में। तो जब आपका सेल जिस सॉल्यूशन में रखने पे स्वेलअप हो रहा है, यानी वो वाटर गेन कर रहा है, इंडो osmosis हो रही है, it means कि वो hypotonic Solutions है। हाइपो मीन्स कम, लोअर, ठीक है। तो लोअर कंसंट्रेशन में पाए जाने वाले सॉल्यूशन में सेल्स को प्लेस करने पे वो स्वेलअप होती हैं, ठीक है। इसी का रिवर्स अगर आप समझें कि अगर आपने एक सेल को प्लेस किया है ऐसे कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन में जिसमें रखने पे वो श्रिंक हो रही है क्योंकि water squeezes out due to lower concentration of cells as compare to outer solution जो कि किस में है, हायर कंसंट्रेशन पे, तो इसे हम बोलेंगे हाइपर Hypertonic Solutions जिनमें कंसंट्रेशन हायर होगा एज कंपेयर टू सेल्स, ठीक है। तो सबस्टेंस जिसे आप प्लेस कर रहे हैं उससे हायर कंसंट्रेशन पर रहेगा तो उसी से पानी जाएगा वाटर एक्सोस्मोसिस के थ्रू बाहर, वो श्रिंक होता जाएगा। और अगर किसी सॉल्यूशन में डालने पे वो स्वेलअप हो रही है, यानी वाटर गेन कर रही है, यानी सामने वाला यानी सॉल्यूशन हाइपोटोनिक है, इसलिए उसने लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन की ओर भेजा वाटर। अल्टीमेटली osmosis नेचुरली जब होती है तो वाटर शिफ्ट होता है लोअर कंसंट्रेशन से हायर कंसंट्रेशन। तो ये सारी टर्म्स आपने सुनी, Edema, reverse osmosis, isotonic solution, जिनके है ना कंसंट्रेशन में इक्वालिटी, osmotic pressure में इक्वालिटी रहती है, नेट फ्लो नहीं होता है किसी भी तरफ सॉल्वेंट का, मतलब दोनों तरफ ऐसा कि इक्विलिब्रियम अटेन रहता है, ठीक है, तो उसे हम Isotonic Solutions कहते हैं। दो solution which have same osmotic pressure. Osmotic pressure change होता है जब कंसंट्रेशन बदलाव आ जाता है। जैसे यहाँ पे एग्जांपल लिया कि सेल्स अगर स्वेलअप हो रही हैं तो आपने hypotonic Solutions लिया है, ज़्यादा कंसंट्रेशन वाले सोल्यूशन यानी Hypertonic Solutions को लिया तो उसमें प्लेस करने पे वो श्रिंक हो जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले चैप्टर में, ठीक है, तब तक के लिए धन्यवाद।